नेताओं में बेचैनी है। हर बार चुनाव के अंदर ये स्थिति रही है। इस बार चूंकि पायलट को रोका है आलाकमान ने, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी ऐसे नेताओं का इंतजार कर रही है कांग्रेस के अंदर जो टूट कर उनके खेमे में आएं। और बड़ा फैक्टर कांग्रेस के अंदर चुनाव में यही रहता है, विपक्ष से ज़्यादा अपनों से खतरा रहता है। अपनों कांग्रेस के अपने आरोप हैं, बीजेपी की अपनी सफाई है। डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा सक्रिय हैं, राजेंद्र राठौड़ सक्रिय हैं। वसुंधरा राजे के कथित घोटालों की जांच का मामला, वही भ्रष्टाचार के ऐसे आरोप अब सीधे मुख्यमंत्री पर लग रहे हैं। नमस्कार, ट्रेंडिंग टॉक शो में आपका स्वागत है। मैं हूं विशाल सूर्यकांत। राजस्थान की राजनीति में विख्यात जो शायर हैं जौन एलिया, उनका शेर इन दिनों बहुत सटीक बैठ रहा है। जौन एलिया लिखते हैं कि अब खतरे की कोई बात नहीं, अब तो खतरे की कोई बात नहीं, सभी को सभी से खतरा है। जी हाँ, दोनों ही पार्टियों में हालात ये हैं कि आलाकमान हावी हो चुका है इस रूप में कि राजस्थान के जो क्षेत्रीय क्षत्रप हैं उनको लेकर फैसले की कमान अब अपने हाथ में ले ली है। नेताओं में बेचैनी है, लिहाजा sachin pilot एक बार फिर से नीम खामोशी उन्होंने ओढ़ ली है। ग्यारह जून के बाद में कोई बड़ा स्टेटमेंट sachin pilot की तरफ से नहीं आया। नेताओं में असमंजस है, नेताओं में प्रतिस्पर्धा है कि आखिर किया क्या जाए। सबसे पहले बात करेंगे कांग्रेस की, क्योंकि कांग्रेस के अंदर ये प्रतिस्पर्धा है वो निचले स्तर पर आई है और बात यूथ कांग्रेस की है, जहां पर अध्यक्ष पद के तीन दावेदार थे और आरोप प्रत्यारोप चुनाव के अंदर धांधली के ऐसे लगे कि आखिरकार तीनों को कार्यकारी अध्यक्ष बना दिया। राजस्थान के अंदर अभिमन्यु पूनिया, सुधेंद्र मूंड और यशवीर सूरा तीनों प्रत्याशी चुनावी मैदान में थे और वोटिंग का पूरा प्रोसेस चला, लेकिन इसके बाद में बोगस वोटिंग को लेकर शिकायतें हो गई और अब चुनावी साल के अंदर कोई एक फैसला लेने के बजाय यूथ कांग्रेस ने बड़ा अजीब फैसला लिया है, जिसमें तीनों जो दावेदार हैं अंतिम निर्णय तक वो कार्यकारी अध्यक्ष बने रहेंगे। इसी यूथ कांग्रेस के अंदर आज एक बड़ा कार्यक्रम हुआ, जिसमें यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष श्रीनिवास वो मौजूद रहे, मुख्यमंत्री ashok gehlot मौजूद रहे, गोविंद सिंह डोटासरा मौजूद रहे।
मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने यहाँ जो कुछ कहा वो युवाओं का उत्साह बढ़ाने वाला तो था ही, लेकिन आलाकमान के पाले में भी उन्होंने एक बड़ी गेंद है वो डाली है और वो है टिकट वितरण की। मुख्यमंत्री गहलोत ने दो बातें कही। पहली बात तो वो जो राजस्थान में कांग्रेस के युवाओं का उत्साह बढ़ाने वाली है, उन्होंने कहा है कि 50 साल की जो उम्र है वहीं तक है वो टिकट वितरण की प्रक्रिया ज़्यादा होगी। जैसा कि उदयपुर में राहुल गांधी की मौजूदगी में उदयपुर डिक्लेरेशन के अंदर कहा गया कि 50 साल तक के लोगों को टिकट के अंदर प्राथमिकता दी जाएगी और उसके ऊपर जो नेता हैं उनकी विनेबिलिटी है वो देखी जाएगी, जो व्यवहारिक पक्ष है, लेकिन टिकट के अंदर उनको तरजीह मिलेगी जिनकी आयु 50 साल के अंदर है। जाहिर तौर पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के मुंह से जब युवाओं ने ये सुना तो करतल ध्वनि से स्वागत हुआ, तालियां बजी और साथ में विनेबिलिटी का जो एक फैक्टर उन्होंने साथ में जोड़ा उसने फिर से वो संशय पैदा भी किया। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने दूसरी जो महत्वपूर्ण बात कही वो ये आलाकमान के लिए चुनौतीपूर्ण है, क्योंकि हर बार चुनाव जब हुए हैं सन 2000 से लगातार हम देख रहे हैं राजस्थान की कांग्रेस की जो राजनीति है, बीजेपी की राजनीति है, इस पर बतौर रिपोर्टर मैं नज़र बनाए हुए रहा हूं और मेरा हर बार का ये अनुभव रहा है कि कांग्रेस हर बार ये बात कहती है कि टिकटों का वितरण का जो काम है वो चुनाव से काफ़ी वक्त पहले हो जाए, लेकिन अक्सर ऐसा होता है कि कांग्रेस की जो टिकट वितरण की सूची है वो देर रात तक आती रहती है, आती रहती है, पहली सूची, दूसरी सूची, तीसरी सूची। इस बार अशोक गहलोत ने इस परंपरा को बदलने की बात कही आलाकमान के सामने, लेकिन उतनी बड़ी चुनौती भी आलाकमान के सामने डाल दी है। तमाम जो रंधावा जी हैं या अमृता धवन है, तमाम जो प्रभारी और सह प्रभारियों की जो टीम आलाकमान के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में राजस्थान में मौजूद है, उनको खुले मंच से अशोक गहलोत ने कह दिया कि हम चाहेंगे इस बार प्रत्याशी हैं वो उनके चयन का काम है, किसको टिकट मिलनी है ये दो महीने पहले ही तय हो जाए। वोटिंग के दो महीने पहले अगर उम्मीदवारी तय हो जाएगी तो तैयारियां ठीक से होगी। और जिस रूप में कांग्रेस में आखिरी वक्त तक टिकटों का ऐलान होता रहता है, प्रत्याशी उम्मीदवार सब कुछ थक जाते हैं और उसके बाद में चुनावी समर के अंदर जाना मुश्किल होता है। इसलिए पूरी प्रक्रिया पहले वो कर लें। जो विधायक चुनाव जीत सकते हैं उनको बता दिया जाए, जो चुनाव नहीं जीत सकते उनको बुलाकर उनसे बात कर लिया जाए और उनकी जो पसंद का जो प्रत्याशी है वो चुन लिया जाए। उनकी प्रत्यक्ष दरअसल मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने जो बात कही है बड़ी महत्वपूर्ण है। उन्होंने आलाकमान के पाले में गेंद डालते हुए कहा है कि कांग्रेस आलाकमान ये तय करे कि जो विधायक चुनाव जीत सकते हैं उनको बुलाकर उनसे उनको एक तरह से ग्रीन सिग्नल दे दे, तमाम सर्वे करवा ले और ग्रीन सिग्नल दे दे।
जो विधायक चुनाव जीत नहीं पा रहे हैं सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक, उनसे बुलाकर बात कर ली जाए और उनसे पूछ लिया जाए कि आप टिकट किसको देना चाहते हैं। और इस तरह से पूरे चुनाव की प्रक्रिया में पहले उम्मीदवारी तय करने पर ashok gehlot ने जोर दिया है। वहाँ युवाओं को संभावना नजर आती है और साथ में लेकिन आला कमान के सामने भी चुनौती ये है कि इतनी ज़मीनी स्तर पर तैयारी करना और तीन जो आला कमान के पदाधिकारी मौजूद हैं उनके लिए समय बहुत कम है और निर्विवाद रूप से टिकट वितरण की पूरी प्रक्रिया है वो एक तरह से इन तमाम जो नेता आए हुए हैं आला कमान के, चाहे वो रंधावा हो चाहे अमृता धवन हो, इन्हीं को ये जिम्मेदारी सौंप दी है। ashok gehlot टिकट वितरण के मामलों से हमेशा डायरेक्ट अपने इन्वॉल्वमेंट से वो बचते हैं। हर बार चुनाव के अंदर ये स्थिति रही है। इस बार चूंकि पायलट को रोका है आला कमान ने, तब महत्वपूर्ण अभी यह है कि आला कमान टिकट वितरण में किसको कितना मौका देता है, किसको कितनी तरजीह देता है। ऐसे में पायलट भी हैं, ashok gehlot भी हैं, कांग्रेस के तमाम प्रभारी जो महासचिव हैं वो भी हैं और उनकी टीम भी है। सब मिलकर तय कर लें दो महीने पहले कि टिकट किसको मिलेगा। इससे दो कारण होंगे, इसके दो जो फायदे होंगे कि इस बार जो ashok gehlot की सरकार है वो निर्दलियों की बैसाखी पर टिकी है। निर्दलीय विधायक पूरी तरह से उनके साथ में आए, बड़ी संख्या में सरकार बनी, सरकार बची रही। ashok gehlot खेमे के कई नेता पुराने जिनको टिकट नहीं मिल पाई वो बागी होकर चुनाव लड़े और अब स्थिति ये होगी कि क्या उनको वापस से, जिन्होंने सरकार को बचाने में साथ दिया है, जो सरकार के साथ में खड़े रहे हैं इस पूरे साढ़े चार पौने पाँच साल के कार्यकाल में, उनको क्या फिर से टिकट मिलेगी? अगर उनको टिकट मिलेगी तो उनके क्षेत्र में कांग्रेस के जो अधिकृत प्रत्याशी हैं उनका क्या होगा? तो ashok gehlot जानते हैं कि आने वाले चुनावी वक्त में जैसे जैसे दिन करीब आता जाएगा क्या-क्या चुनौतियां सामने आएंगी, क्या-क्या प्रैक्टिकल इश्यूज सामने आएंगे कांग्रेस के सामने, और जो पुराने कांग्रेसी हैं जिनको टिकट नहीं मिली है या चुनाव जो हार कर घर बैठे हैं उनको भी साधने की कोशिश चल रही है। कल सुखजिंदर सिंह जो रंधावा हैं वो कई नेताओं से मिले जो चुनाव हार कर अपने घर पर बैठे हैं, जिसमें बीना काग भी हैं, जिसमें जगन्नाथ पहाड़िया का जो परिवार है वो भी है, जिसमें कांग्रेस की जो पूर्व अध्यक्ष हैं व्यास, उनका भी परिवार है। तो इस तरह से तमाम उन लोगों से मुलाकात की है ताकि ऐन वक्त पर जब कांग्रेस की विनेबिलिटी की सिचुएशन वो बनाने की कोशिश कर रहे हैं उस वक्त में कई नेता हैं वो पाला ना बदल जाएं, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी ऐसे नेताओं का इंतज़ार कर रही है कांग्रेस के अंदर जो टूट कर उनके खेमे में आएँ और चुनावी रणनीति के अंदर वो एक तरह से एडवांटेज उनको मिल जाए कि देखिए ashok gehlot जहां तो दावा कर रहे हैं कि कांग्रेस की सरकार रिपीट होगी, वहीं कांग्रेस के कई बड़े नेता हैं वो छिटक कर अलग ना हो जाएं। उनके सामने ashok gehlot के इस बात को जानते हैं कि इस तरह से चुनावी माहौल के अंदर चला चली की बेला चलती है। आया राम गया राम की जो कहावत है नेताओं में फिर से सटीक बैठ जाती है चुनावी राजनीति के अंदर। और राजस्थान में जिस रूप में राजनीति के कई विविध पहलू चल रहे हैं, अलग अलग रूप चल रहे हैं, अलग अलग सिरे जो खुल रहे हैं राजनीति के, ऐसे में पाला बदली का खेल बड़े पैमाने पर राजस्थान में होने जा रहा है। इस आशंका को ashok gehlot बखूबी जानते हैं। कोशिश हो रही है टूट की आशंका को कम करना, ख़त्म करना, नेताओं का पलायन पार्टी से दूर करना। और बड़ा फैक्टर कांग्रेस के अंदर चुनाव में यही रहता है, विपक्ष से ज़्यादा अपनों से खतरा रहता है, अपनों की अदावत है वो अधिकृत प्रत्याशियों को राजस्थान कांग्रेस के अंदर परेशान करती आई है। और अगर इसी का नतीजा देखना है, इसकी बानगी देखनी है तो हम पिछले चुनाव में देखें जिसमें लगभग आधा दर्जन से ज़्यादा, माफ़ कीजिए एक दर्जन विधायक हैं वो जो निर्दलीय कोटे से जीत कर आए हैं, जो कांग्रेस के ट्रू कांग्रेसमैन थे, लेकिन लेकिन टिकट वितरण की प्रक्रिया में कहीं ना कहीं चूक हुई, उनको टिकट नहीं मिला, बागी होकर चुनाव लड़े और चुनाव जीत कर आए और कांग्रेस की सरकार बनाने में मददगार रहे। तो कांग्रेस की जो सियासत है वो इस तरह से चल रही है। sachin pilot की बात करें, थमे हुए हैं कि आलाकमान क्या फैसला करेगा। जिस रूप में उन्होंने अपनी बात रखी थी, लगातार बात रखी, 11 जून को जिस रूप में वो गरजे, उसका परिणाम कब आएगा, कांग्रेस कब उनको उनके इंतज़ार का फल देने वाली है, इस पर सभी की नज़रें टिकी हुई हैं। लिहाजा sachin pilot एक बार फिर से नीम खामोशी उन्होंने ओढ़ ली है। 11 जून के बाद में कोई बड़ा स्टेटमेंट sachin pilot की तरफ से नहीं आया। श्रद्धांजलि देने के लिए अलग-अलग जगहों पर वो जा रहे हैं, सामाजिक कार्यक्रमों में शिरकत कर रहे हैं, लेकिन पॉलिटिकल स्टेटमेंट न तो sachin pilot का आया है न उनके समर्थकों का आया है। एक दूसरे से खतरे की स्थिति बीजेपी में भी कम नहीं है। यहाँ जिस रूप में पार्टी अध्यक्ष सीपी जोशी का रोल इन दिनों चल रहा है, उसको लेकर आलाकमान के मन में चिंता जरूर होगी। भारतीय जनता पार्टी सरकार को घेरने के लिए प्रदर्शन कर रही है, आक्रामकता दिखा रही है, लेकिन संख्या बल है वो कहीं नजर नहीं आता। इस संख्या बल को लेकर कांग्रेस के अपने आरोप हैं, बीजेपी की अपनी सफाई है, लेकिन पार्टी अध्यक्ष के रूप में आक्रामकता जो सीपी जोशी को दिखानी चाहिए थी वो अभी तक मिसिंग है। उनकी जगह डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा सक्रिय हैं, राजेंद्र राठौड़ सक्रिय हैं। इन दोनों नेताओं ने कांग्रेस को घेरने की रणनीति है वो अपना रखी है। और दिलचस्प बात यह है कि जिस बात को लेकर sachin pilot मुखर थे, वसुंधरा राजे के कथित घोटालों की जांच का मामला, वही भ्रष्टाचार के ऐसे आरोप अब सीधे मुख्यमंत्री पर लग रहे हैं। बीजेपी के नेता हैं, सोची समझी रणनीति के तहत तमाम वो खुलासे कर रहे हैं। डॉक्टर किरोड़ीलाल मीणा है, वो दस्तावेज लगातार ला रहे हैं, ईडी को सौंप रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि जो करप्शन के चार्जेस आपने बीजेपी पर लगाने की कोशिश की थी या बीजेपी सरकार को करप्ट बताकर सत्ता में आप आए थे, वही करप्शन के चार्जेस आप पर हैं और कई गुना ज़्यादा हैं।
चुनाव तक आते आते ये खेल किस रूप में होगा ये देखने वाली बात है। लेकिन इस बीच ईडी की जो कार्रवाई चल रही है राजस्थान सरकार की ओर से, हालांकि दोनों ये अलग-अलग मामले हैं लेकिन किस तरह से जोड़ते हैं। ईडी की कार्रवाई राजस्थान में चल रही है और दूसरी ओर ईडी ने अपने भवन के रजिस्ट्रेशन को शुल्क का जो शुल्क है माफ़ करने के लिए राजस्थान सरकार को निवेदन दिया था और उसको मंजूर कर लिया राजस्थान सरकार ने। हालांकि अक्सर ये ऐसा होता है कि जो केंद्र सरकार के भवन हैं उनको इस तरह की रियायतें मिलती हैं, लेकिन टाइमिंग है वो इम्पोर्टेंट हो जाती है, इसीलिए इसका जिक्र हम ट्रेंडिंग टॉक में कर रहे हैं। इस चर्चा को आप देखते रहिए, विश्लेषण देखते रहिए, किस नेता की बात आप सुनना चाहते हैं, किस पार्टी की बात सुनना चाहते हैं, कौन सा एंगल है इस पर आप चर्चा करना चाहते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अगर आप फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए, अपनी राय दीजिए। और अगर यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बटन है वो ऑन कीजिए, ताकि खबरों का संसार राजस्थान में, राजनीति के गलियारों में, सामाजिक क्षेत्र में, अलग-अलग क्षेत्र में जो खबरें हो रही हैं उन तमाम खबरों का खजाना पंजाब केसरी अपने आप में सहेज कर लाया है आपके लिए। Punjab Kesari Rajasthan पर जुड़िए, देखते रहिए। खबरों का सिलसिला पंजाब केसरी में कभी नहीं थमता। आप लगातार बने रहिए। नमस्कार।